किसी भी सजीव और निर्जीव वस्तु का परिचय हमें उसके रूप से होता है। हम सामान्यतः जिस भी वस्तु या प्राणी विशेष को देखते हैं उसका परिचय हमें उसके रूप के द्वारा ही होता है और इस कार्य में हमारे ज्ञानेंद्रियों में नेत्र ही सर्वप्रथम कार्य करते हैं। नमस्कार दोस्तों, तूलिका दर्शन चैनल में मैं Rama Shankar Dimri आपका स्वागत करता हूं। और पिछले अंक में हमने देखा था कला तत्व के सबसे महत्वपूर्ण तत्व रेखा को, और आज के अंक में हम देखेंगे कला तत्व का सबसे महत्वपूर्ण अंग रूप को। रूप कितने प्रकार के होते हैं तथा हमारे मन मस्तिष्क पर रूपों से क्या प्रभाव पड़ता है, आज हम इसका भी अध्ययन करेंगे। साथ ही जानेंगे कि रूप को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है। तो सबसे पहले देखते हैं रूप की परिभाषा। रूप वह क्षेत्र है जिसका अपना निश्चित आकार होता है। रूप का निर्माण छोटे छोटे बिंदुओं से होता है और अगर इन बिंदुओं को क्रमानुसार एक ही दिशा में बढ़ाया जाए तो रेखा का निर्माण होता है। रूप वह क्षेत्र या स्थान है जिसका अपना आकार तथा वर्ण होता है, अर्थात किसी वर्ण का क्षेत्र रूप कहलाता है। तो हमने देखा है कि जब हम वस्तुओं को देखते हैं तो सबसे पहले उसके रूप को देखते हैं और उसके बाद उसके रंग को देखते हैं, और वर्ण का जो क्षेत्र होता है वही रूप कहलाता है। अंग्रेजी भाषा में रूप को फॉर्म कहा गया है, जिसमें F first, O organic, R revelation of, M matter। अर्थात रूप वह क्षेत्र या स्थान है जिसका अपना निश्चित आकार तथा रंग होता है। रूप के वर्गीकरण की बात करें तो रूप को दो भागों में बांटा गया है, सिमेट्रिकल फॉर्म और असिमेट्रिकल फॉर्म। अब देखते हैं सिमेट्रिकल रूप क्या होता है और असमात्रिक रूप क्या होता है। सममात्रिक रूप वो होते हैं जो दोनों तरफ से समान होते हैं, जैसे घन, वृत्त, आयत, गिलास आदि, जिन्हें हम अगर बराबर भागों में बांटें या उनको काटें तो बराबर बराबर संतुलित भाग हमें प्राप्त होते हैं। उन रूपों को हम सममात्रिक रूप कहते हैं। अब यहाँ पर आपको कुछ चित्र दिखाई दे रहे हैं जिनमें आपको सिमेट्रिकल फॉर्म वाले शेप्स दिखाई दे रहे हैं। अगर हम इन शेप को देखते हैं कि इन्हें अगर बराबर काटा जाता है तो ये दोनों तरफ से संतुलित रूप से विभक्त होते हैं। दूसरा रूप है एसिमेट्रिकल फॉर्म, यानी इस रूप में दूसरा भाग पहले भाग से भिन्न होता है, जैसे विषमकोण, चतुर्भुज, त्रिभुज, केतली, यानी कि ऐसी आकृतियां जिनको हम अगर बराबर भागों में काटें तो दोनों तरफ संतुलित आकृतियां या भाग हमें प्राप्त नहीं होते हैं। इस चित्र में आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर दो वृक्षों का अंकन किया गया है। जो पहला वृक्ष है वो सिमेट्रिकल फॉर्म में है और दूसरा वृक्ष जो है असिमेट्रिकल फॉर्म में है। इस प्रकार आप इन चित्रों को देखने के बाद सिमेट्रिकल और असिमेट्रिकल फॉर्म को समझ गए होंगे।
अब बात करते हैं हम रूप के प्रभाव की, यानी कि जो भी रूप हम देखते हैं उनका हमारे मस्तिष्क पर कैसा मनोवैज्ञानिक प्रभाव होता है। रेखाओं की तरह ही रूप भी हमारे मन मस्तिष्क पर अनेक प्रभाव डालती है। ऐसा अनेक दृष्टिगत तथा आकारगत भाव के कारण होता है। यानी कि जब हम किसी रूप को देखते हैं तो हो सकता है कि वो हमें कुछ ज़्यादा भारी लगे या हल्का लगे, या फिर उसके रंग हमारी नेत्रों को प्रभावित कर सकते। उदाहरण के लिए देखिए, आयताकार यानी कि जो रेक्टेंगुलर शेप होती है उनसे हमारे मन मस्तिष्क पर क्या प्रभाव पड़ता है, यानी कि क्या भाव हमारे मन में जागृत होते हैं। तो आयताकार रूप को देख करके हमारे मन में शक्ति, स्थायित्व और एकता के भाव जागृत होते हैं, क्योंकि यह जो आयताकार वस्तुएं होती हैं या आकृतियां होती हैं यह हमें स्थायित्व का भाव प्रदान करती हैं। और दूसरा रूप है वर्गाकार यानी कि स्क्वायर शेप में, जिसे देख करके हमारे मन में शक्ति, स्थायित्व, एकता और संतुलन का भाव जागृत होता है। लगभग वर्गाकार और आयताकार से हमारे मन में एक जैसे ही भाव उत्पन्न होते हैं। तीसरा रूप है त्रिभुजाकार यानी कि ट्रायंगुलर शेप, जिसे देख करके शाश्वतता, सुरक्षा, विकास के भाव जागृत होते हैं। आपने कई बार इस तरीके की आकृतियों को देखा होगा तो आपने पाया होगा कि इस प्रकार की जो आकृतियां होती हैं उन आकृतियों को बहुत ही आकर्षक रूप से बनाया जाता है और ख़ासकर जो त्रिभुजाकार आकृतियां होती हैं यह हमें काफ़ी आकर्षित करती हैं, क्योंकि इनमें शाश्वतता, सुरक्षा और विकास का भाव मन मस्तिष्क पर उभरता है। और इसीलिए जब हम रोडों पर जो सिंबल्स देखते हैं उनको अधिकतर त्रिभुजाकार रूप में ही प्रदर्शित किया जाता है, ताकि उनसे हमारे मन में सुरक्षा की भावना जागृत हो। चौथा है विलोम त्रिभुजाकार स्वरूप यानी कि रिवर्स ट्रायंगुलर, यह लिप्तता और अशांति का प्रतीक है। पांचवा भाव है अंडाकार यानी कि ओवल शेप, जिसे देख करके लावण्य, सौंदर्य, नित्यता और सृजनात्मकता के भाव हमारे मस्तिष्क पर उभरते हैं। छठा है वृत्ताकार यानी कि सर्कुलर शेप, इसे देख करके हमारे मन मस्तिष्क में पूर्णता, आकर्षण, गति, विशालता, समानता के भाव जागृत होते हैं। इसीलिए आपने देखा होगा कि जो वृत्ताकार वस्तुएं होती हैं वो हमें फुलनेस का भाव या आकर्षण का भाव जागृत करती हैं। और इसीलिए अधिकतर कंपनियां या ब्रांड अपने जो लोगो होते हैं उनको वृत्ताकार भी बनाती हैं। अब बात करते हैं रूप एवं अर्थसार की। रूप को हम समझ चुके हैं और उसके वर्गीकरण को भी देख चुके हैं। अर्थसार जो शब्द है अब इसको हम समझते हैं। जब भी कोई चित्रकार किसी चित्र का निर्माण करता है तो उसमें वो जिस भी रूप को दिखाता है उसका कोई ना कोई अर्थ होता है और इसी अर्थ के कारण उस चित्र को हम समझते हैं, उस चित्र में जो संदेश होता है उसको समझा जाता है।
अर्थसार दो प्रकार का होता है। पहला सामुदायिक यानी कि कलेक्टिव। इसके अंतर्गत सामाजिक, धार्मिक तथा अन्य सांस्कृतिक विषय आते हैं जिनका संबंध केवल कलाकार से ही नहीं बल्कि समुदाय और क्षेत्र के साथ साथ देश एवं काल से भी होता है। 20वीं शताब्दी से पूर्व की कला सामुदायिक अर्थसार लिए हुए थी। उदाहरण के लिए पिकासो की ग्वेर्निका जो पेंटिंग थी, जिसे स्पेन में हुए नरसंहार का प्रतीक भी माना जाता है, उसमें देखा जा सकता है। तो किस प्रकार ग्वेर्निका नाम के शहर पर जब बमबारी हुई थी तो वहाँ के लोगों की जो त्रासदी हुई और त्रासद घटना में उनकी मौतें हुई, उसी को पिकासो ने अपनी पेंटिंग ग्वेर्निका में प्रदर्शित किया था। और इस पेंटिंग के माध्यम से पिकासो ने ग्वेर्निका नाम के शहर की त्रासदी को लोगों के सामने रखा था। अर्थसार का दूसरा जो स्वरूप है वो है व्यक्तिगत, यानी कि जैसे जैसे मानव विकास करता जा रहा है वह स्वांत सुखाय की श्रेणी में चित्रों को लेता जा रहा है। आपने देखा होगा कि धीरे धीरे चित्रकार सामुदायिक विषयों पर चित्रों का निर्माण कम करने लगे हैं और आज जो हम चित्रों को देखते हैं उसको मॉडर्न आर्ट कहा जाता है, जिसमें चित्रकार जो भी संदेश देता है वह बहुत कम ही लोगों को समझ में आता है। यानी कि जो भी विषय आप अपने चित्र में बनाते हैं अगर वो सभी लोगों को समझ में आता है तो उसे सामुदायिक अर्थसार कहते हैं, और अगर वह सिर्फ व्यक्ति विशेष या व्यक्तिगत लोगों को ही समझ में आए उसे व्यक्तिगत अर्थसार कहा जाता है। अब बात करते हैं रूप एवं अंतराल की। यहाँ पर अंतराल जो शब्द है वह हमारे चित्रांकन का जो कार्य क्षेत्र होता है, यानी कि जो कैनवस है या आपका कार्ट्रिज शीट है, उससे संबंधित रूप का अंतराल के साथ वही संबंध है जिस प्रकार से किसी भी रूप के अंदर रंगों का होता है। जब भी हम कोई चित्र बनाते हैं उसमें अंतराल को भी महत्व देते हैं। इसको हम एक उदाहरण के द्वारा समझ सकते हैं। यहाँ पर एक चित्र दिया गया है जिसमें अंतराल के मध्य में एक आकृति रखी गई है, यानी कि उस रूप का अंतराल के साथ में सामंजस्य काफ़ी संतुलित नजर आ रहा है। वहीं दूसरे चित्र में अगर हम देखें तो अंतराल के बहुत ही कोने में या अंतराल को छोड़ करके वस्तु को रखा गया है, जबकि यहाँ पर अंतराल का आकृति के साथ में संतुलन स्थापित नहीं हो पा रहा है। ठीक इसी प्रकार जब हम किसी चित्र को बनाते हैं तो अंतराल को ध्यान में रख करके अगर हम उसे बनाएं तो हमारा चित्र व्यवस्थित और संतुलित होता है। यहाँ पर सामान्य भाषा में हम कहें कि हमें जो भी हम चित्रतल होता है हमारा, उसको ध्यान में रख करके जो भी आकृति हम उस पर बनाते हैं उस आकृति को बैलेंस्ड करके बनाएं और मार्जिन लेकर के बनाएं तो हमारा चित्र काफ़ी प्रभावशाली हो तो हमारा चित्र काफ़ी प्रभावशाली बन जाता है। आज के अंक का हमारा प्रश्न है, गौथिक शैली संबंधित है। अब यहाँ पर गौथिक शैली से प्रश्न पूछा गया कि गौथिक शैली किस चीज़ से संबंधित है। आपके पास विकल्प है चित्रकला, मूर्तिकला, वास्तुकला और संगीत कला। तो आपको इसका जवाब कमेंट में देना होगा। पिछले अंक का हमारा प्रश्न था, प्राचीन ग्रीक कला का स्वरूप था, और ऑप्शन है मूर्ति प्रधान, ज्यामितीय, रंग प्रधान और रूप प्रधान। तो प्राचीन ग्रीक कला का जो स्वरूप था वो था ज्यामितीय प्रधान। विकल्प बी सही हो जाएगा। Reshma, Vinay Kaushal, the wow craft, कृपया आप अपना नाम भी लिखा कीजिए जिन्होंने अपने चैनल में कुछ अलग से नाम लिखा हुआ है। तो आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं।
तो दोस्तों ये था तूलिका दर्शन चैनल का आज का अंक, जिसमें हमने कला तत्व में रूप को देखा और जाना कि रूप का मनोवैज्ञानिक प्रभाव कैसा होता है।
और सबसे पहले जवाब दिया बलदेव पंवार जी ने, धर्मेंद्र कुमार, अक्षय राठौर, पवन कुमार, काजल, अनिल कुमार, कुमारी श्रमिष्ठा।
साथ ही रूप के वर्गीकरण को भी हमने आज जाना। आज का अंक आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही जो भी हमारे साथ नए जुड़ते हैं वे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साथ ही बेल आइकन को ऑन रखें ताकि आपको हमेशा जब भी हम वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो जाए। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो उसको लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करना न भूलिएगा। आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, जहां पर हम प्रतिदिन 2 प्रश्नावलियों को भेजते हैं जिनको आप हल कर सकते हैं और अपना स्कोर भी जांच सकते हैं। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक का प्रयोग कर सकते हैं और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज के अंक में इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में कला के दूसरे तत्वों के साथ में। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। नमस्कार।